अयोध्या में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा संपन हो गई कहा गया कि भक्तों के 500 साल का अंतिसार खत्म हुआ राम दल अपनी जन्म स्थली पहुँच गए देश के कोनी गोने में हर्श और उल्लास का माहौल है लोगों ने दिये जलाई खुशिया मनाई राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की धूम नेपाल तक में दिखाई दी जब अहां करीब एक लाख दिये जलाकर जनकपुर को सजाय गया और दीवाली मनाई गई ये माता सीता की जन्म सली है वहीं दूसी तरफ AIMIM चीफ असदुद्दीन उवैसी ने लोगों को 6 दिसंबर 1992 का दिन याद दिलाया एक तरफ जहां प्राण प्रतिष्ठा का महुच सब चल रहा था तो वहीं दूसी तरफ OVC ने कहा कि लोगों को 6 दिसंबर का दिन भूलना नहीं चाहिए कोई अपने माबाप की मौत को कैसे भूल सकता है सुनिए क्या बोले वैसी दूसी अपने माप की मौत को भूल सकते क्या तूम तुम तुम तूमारी माप की मौत को भूल सकते क्या आप एक सिस्टेमेटिक तरीगे से इस मजजिद को चीन लिए और कई इशूस पैदा हो गए इस घटना के बाद मौझूदा कल्यार सिंग की सरकार को बरखास्त कर दिया गया मामले में केस लंबे समय तक चला जिसके बाद 9 नवंबर को सुप्रीम पोर्ट ने फैस्ता सुनाया और अब योध्या में राम मंदर बन चुका है जिसमें राम लला के लिए प्राण प्रतिष्ठा भी संपन्न हो चुकी है NBT Online Key Report